नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज की जो हमारी वीडियो है ये है एक टेस्टिमोनियल। हमारे एक स्टूडेंट का लेटेस्ट वीज़ा आया है कनाडा का स्टूडेंट वीज़ा, उसके ऊपर हमारी डिस्कशन रहेगी। हमारे साथ है मिस्टर रॉबिन। तो इनका ये लेटेस्ट वीज़ा आया है स्टूडेंट वीज़ा कनाडा का। तो सबसे पहले डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले बच्चे की प्रोफाइल के बारे में भी डिस्कस करेंगे, उससे ही पूछेंगे कैसी प्रोफाइल थी, कौन से इनटेक में बच्चा जा रहा है और कब एडमिशन इन्होंने अपना प्रोसेस स्टार्ट किया था, सारा का सारा हमारी ये डिस्कशन रहेगी। और रॉबिन जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल के ऊपर।
हाँ जी, thank you sir.
तो थोड़ा सा आप अपने बारे में बताइए, आपका क्या नाम है,
सर मेरा नाम रॉबिन है एंड मैंने स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई किया हुआ है। और
आप ये बताएंगे आपकी हाईएस्ट एजुकेशन क्या है।
सर मैं बैचलर ऑफ आर्ट्स की हुई है मैंने।
आपने ह्यूमैनिटी से आर्ट्स से बीए की हुई है, कितने परसेंट है आपके?
मेरे fifty five percent near about इतने हैं।
बच्चे के 55% है, ये भी देख लीजिए, 55% की अप्रोक्स है, बीए की हुई है। कौन से साल के पास आउट हैं?
मैं सर टू थाउजेंड मे बी एटीन के आसपास हूँ। उसके बाद मैंने अपना जॉब किया था एडवोकेट के साथ।
ठीक है, आप मुझे अपना आईएलटीएस बताएंगे क्या है?
हाँ जी, असिस्टेंट। वो ਕੀ ਹੁੰਦਾ सर?
आईलेट्स, हाँ
अच्छा, आइल्स। ओके, मेरे सिक्स पॉइंट फाइव बैंड आए थे।
आईलेट्स में।
हाँ जी।
तो आपका वहाँ पे कौन से कॉलेज में एडमिशन हुआ
वहाँ पे कनाडा में नॉर्दर्न कॉलेज है ओंटारियो में।
कनाडा में? तो कौन सा प्रोग्राम है?
Event management.
इवेंट में। एक कितने साल का प्रोग्राम है?
ये दो साल का प्रोग्राम है।
आप मुझे ये बताएंगे इसकी ट्यूशन फीस कितनी थी इस प्रोग्राम की?
इस ट्यूशन फीस एक साल की fifteen thousand five hundred nine Canadian dollar.
एक साल। ठीक है।
हाँ जी।
तो अभी बच्चे ने अपनी सारी प्रोफाइल बता दी है। 2018 का पास आउट है, बीए की हुई है 55% के साथ, साढ़े छः बैंड है, पीजी इन इवेंट मैनेजमेंट के लिए ये जा रहा है। तो इसने हमारे पास कौन से मंथ में अप्लाई किया था, कौन से इनटेक में जो लास्ट?
सर मैं आपके पास आया तो सितंबर के नियर पहले ही था, तो due to pand corona pandemic, so सभी को पता है।
हाँ हाँ, तो देखो सितंबर में अप्लाई किया था, तो अभी इसका ये वीज़ा आ चुका है।
तो
ये अभी जनवरी वाले इनटेक में जाकर वहाँ पे क्लासेस ज्वाइन करेगा, बहुत जल्दी जाएगा। जब ये वहाँ चले जाएगा, वहाँ जाते समय इसको क्या क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी यहाँ पे आइदर इन इंडिया या वहाँ पहुँचने के बाद, तो उसको भी मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा। तो इस टेस्टिमोनियल का डालने का मतलब ये है कि अगर आपने अपना स्टूडेंट वीज़ा कनाडा का डालना है, अगर आपकी प्रोफाइल 50% भी है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इवन अगर आपकी प्रोफाइल में कोई गैप है, 5 साल, 6 साल, 7 साल, 8 साल का भी गैप है, आपके पास जस्टिफिकेशन है, तब भी आप कनाडा का स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। हमारे पास वहाँ पर कम से कम 100 से ज़्यादा यूनिवर्सिटी और 120 से ज़्यादा कॉलेजेस हैं कनाडा के अंदर, जहाँ पर हम आपका एडमिशन ईजीली ऑर्गेनाइज करवा सकते हैं आपकी प्रोफाइल देखने के बाद। और मेरे पास कुछ ऐसे फ़ोन आते हैं, कुछ बच्चे चाहते हैं कि वहाँ से MBA करना चाहते हैं कनाडा से, वो हमें कहते हैं कि मैं विदाउट GRE वहाँ से MBA कर सकता हूँ। हाँ, मेरे पास वहाँ पर दो यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं, यहाँ पर हम आपका MBA में डायरेक्टली एडमिशन ऑर्गेनाइज करवा सकते हैं विदाउट GRE। तो हमारे पास certificate, diploma, PG diploma, master degree, even PhD के सारे के सारे प्रोग्राम अवेलेबल है कनाडा के अंदर। अगर आपकी क्वेरी स्पेशली स्टूडेंट वीज़ा से रिलेटेड है कनाडा की, तो आप Crown Immigration से संपर्क कर सकते हैं। तो फीस के बारे में मैं फिर डिस्कस करूंगा कि हमारी जो टोटल कंसल्टेंसी चार्जेस है कनाडा की, वो हम 45,000 लेते हैं, पंद्रह हज़ार रुपये एडवांस में लेते हैं और जब बच्चे का वीज़ा आ जाता है तीस हज़ार उसके बाद लेते हैं। ये हमारी टोटल सर्विस चार्ज, क्योंकि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि आप सर्विस चार्जेस के बारे में नहीं हमें बताते हैं, तो ये हमारे सर्विस चार्जेस हैं। अगर आपकी कनाडा से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप इमीडिएटली Crown Immigration के YouTube चैनल पर, आप Crown Immigration के किसी भी नियर बाई ऑफिस में जाके संपर्क कर सकते हैं। तो कनाडा से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर, मैंने हर एक वीडियो में हर एक कॉलेज को वहाँ के क्या-क्या प्रोग्राम को टच किया, उनको भी देखना चाहते हो मेरे चैनल को ब्राउज करके देख सकते हो। लास्ट यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.